A V N, avascular necrosis of hip joint. A V N ये शब्द है और इसकी वजह से Arthritis या ऑस्टियोआर्थराइटिस हो जाती है हिप जॉइंट में। दोस्तों आज हम समझने वाले हैं blood supply of femur head. Blood supply जो हमारा बॉल है, जो बॉल है हमारी, उसकी खून की सप्लाई किस तरीके से होती है। एवास्कुलर नेक्रोसिस A V N अगर आपको बोला जा रहा है तो उसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है। Hi friends, my name is Doctor D P Sharma और मैं एक consultant M I S hip joint surgeon हूँ। दोस्तों आज हम समझने वाले हैं blood supply of femur head. Blood supply जो हमारा बॉल है, जो बॉल है हमारी, उसकी खून की सप्लाई किस तरीके से होती है। एवास्कुलर नेक्रोसिस A V N अगर आपको बोला जा रहा है तो उसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है, तो इसको हम दोस्तों एक डायग्राम की मदद से समझते हैं। हम ये देख रहे हैं कि ये हमारा बॉल है, ये हमारा ग्रेटर ट्रोकेंटर है और यह जो है फीमर हड्डी है। जो हम कप बोलते हैं या एस्टाबुलम बोलते हैं वो इस तरीके का होता है। ये जो है हमारा एस्टाबुलम है, ये हमारा एस्टाबुलम है। अब दोस्तों जो नॉर्मल ब्लड सप्लाई होती है किसी भी बोन की, वो ऊपर से नीचे आती है इस डायरेक्शन में। यहाँ पे एक फीमर आर्टरी होती है, फीमोरल आर्टरी जिसको बोलते हैं, और यहाँ पे ऑपरेटर आर्टरी भी होती है। इससे ब्रांचेस निकलती हैं, सर्कमफ्लेक्स वेसल्स इनको बोलते हैं। और ये सारी रिट्रोग्रेड ब्लड सप्लाई यहाँ पे एक ये जाल बनाती हैं, ये आप देख रहे हैं ये एक जाल बना रही हैं, और यहाँ से ये ब्लड सप्लाई ऐसे जाती है। ऐसे ज़्यादा आने के बजाय ऐसे नहीं आती, किस डायरेक्शन में जा रही है, ऐसे जा रही है। बहुत ही थोड़ी सी सप्लाई यहाँ से हल्की सी आती है जो कि फीमर के हेड को ज़िंदा रखने के लिए बहुत ज़्यादा कम है। अगर यहाँ पे फ्रैक्चर हो जाए, इस जगह पे इधर एक फ्रैक्चर हो जाए किसी को, उसके बाद भले आपने स्क्रू लगा दिए इधर या आपने प्लेट भी लगा दी इधर और स्क्रू लगा दिए, पर कई बार ये ब्लड सप्लाई मर जाती है। अगर ये ब्लड सप्लाई मर गई तो दोस्तों इस भाग में ब्लड पहुंचना बंद हो जाएगा। जब इस भाग में ब्लड पहुंचना बंद हो जाएगा तो ये धीरे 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 इस भाग से यहाँ से ये खुरदरा होना चालू हो जाएगा, ये मरना चालू हो जाएगा। और मरने को ही मेडिकल भाषा में बोला जाता है नेक्रोसिस।
और किस कारणवश हुई ये? वस्कुलरिटी मतलब ब्लड सप्लाई कम होने की वजह से हुई। इस वजह से इसको क्या आगे शब्द लगा दिया गया, ए वस्कुलर। और किस जगह पे हुई? हिप जॉइंट में। तो अब आप समझ जा सकते हैं कि ये कहां से लिया गया है, A V N, avascular necrosis of hip joint. A V N ये शब्द है और इसकी वजह से Arthritis या ऑस्टियोआर्थराइटिस हो जाती है हिप जॉइंट में, और ये पूरा जॉइंट खुरदरा हो जाता है, ये पूरा जॉइंट खुरदरा हो जाता है यहाँ पे, और पेशेंट्स के मूवमेंट्स ख़त्म हो जाते हैं। ये ब्लड सप्लाई सिर्फ ऐसा ही नहीं है कि फ्रैक्चर के केस में ही ख़राब होगी, किसी कारणवश अगर ब्लड थिक हो रहा है, ब्लड थिक हो रहा है तो भी वो इन वेसल्स में जा नहीं पाएगा और यहाँ पे ब्लड सप्लाई कम होने की वजह से आपके कूल्हे की हेड जो है वो मर सकती है। किस किस कंडीशन में ऐसा होता है, काफ़ी सारे कारण हमें नहीं पता हैं, उसका उसको बोला जाता है इडियोपैथिक। दूसरा, अल्कोहल लेने वाले लोगों में भी इसकी मात्रा पाई गई है ज़्यादा A V N की। तीसरा, स्टीरॉइड्स, आपको दवा के लिए, स्पाइन की डिजीज़ के लिए, घुटने के लिए, स्किन की डिजीज़ के लिए, चमड़ी के लिए, एस्थमा के लिए, इन सब चीज़ों के लिए अगर आपको कोई भी चीज़ के लिए एज़मा हो या ट्रांसवर्स माइलाइटिस स्टीरॉयड दिया गया है, या आपने कहीं लोकल तरीके के जिम में, बॉडी बिल्डिंग में आपने यूज़ कर लिया है, तो उससे भी ऐसा हो सकता है। और डाइवर्स या माइनर्स जो माइनिंग करते हैं वो अगर प्रेशर का ध्यान नहीं रखते हुए एकदम ऊपर आ जाते हैं तो उसमें भी एक तरीके की प्रक्रिया होती है, इसमें नाइट्रोजन के गैस बबल्स बन जाते हैं, वो भी ऐसे इन्फार्क्शन कर सकते हैं ब्लड में, वेसल्स में, आपके खून की ब्लड सप्लाई कम कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं समझता हूँ कि आपको कुछ इससे आइडिया लगा होगा कि क्या एनाटमी होती है हिप की ब्लड वेसल्स की, किस तरीके से वो काम करना बंद कर जाती हैं, किस किस कारणवश, और कैसे Arthritis इसमें डेवलप हो जाती है। अगर दोस्तों आपको इससे रिलेटेड कोई भी तकलीफ़ है तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं नीचे दिए गए नंबर पे, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसको शेयर भी कर सकते हैं जिनको इस चीज़ की ज़रूरत है, जिनको ये चीज़ों को समझने में इंटरेस्ट आता है उनसे। Thank you so much.